अगर बाज़ार की जैसी एकदम फ्रेश हाइजीनिक mithai घर पर बन सकती है तो फिर बाज़ार से क्यों लाना। मैं Ruchi Saxena, founder of RGS culinary, स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल में। तो चलिए आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Bengali sweet की रेसिपी। तो Bengali sweet में यहाँ पर मैं तीन वैरायटी आज कवर करूँगी, मतलब एक छेना और तीन वैरायटी। सो चलिए फ्रेंड, Bengali mithai बनाना शुरू करते हैं। Bengali mithai बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक लीटर गाय का दूध। याद रखें कि अगर आप छेना बना रहे हो और परफेक्ट छेना बनाना चाहते हो तो गाय का ही दूध लें, क्योंकि गाय का दूध जो है वो ज़्यादा अच्छा रहता है छेना बनाने के लिए। सो फ्रेंड्स, आपसे बात करते हुए मैंने यहाँ पर दूध को अच्छी तरीके से बॉईल कर लिया है और गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है। याद रखना है गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देना है, तभी दूध को फाड़ने की जो प्रक्रिया है वो शुरू करनी, क्योंकि छेना बहुत डेलिकेट होता है इसलिए बहुत ही सावधानी से इसे बनाना होता है, नहीं तो दूध ज़्यादा कर्डल हो गया अगर तो आपका छेना की जगह पनीर बन जाएगा। तो छेने को फाड़ने के लिए यहाँ पर मैं ले रही हूँ दो चम्मच विनेगर और इसमें डालूँगी कम से कम चार से छः चम्मच पानी। तो कम से कम एक लीटर का जो छेना हम बनाते हैं उसमें छः से आठ चम्मच पानी हमें विनेगर का लग जाता है। रेसिपी पर समझ कर काम करेंगे तो फिर आपका छेना बिल्कुल परफेक्ट बनेगा। छेने को बहुत ही पेशेंस के साथ में बनाएं, जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करें, क्योंकि यहाँ पर इसकी स्टेज को समझना ज़रूरी है कि कौन से स्टेज का छेना हमें तैयार करना है, जिसके लिए हमें उसकी लिमिट में दूध को फाड़ना है। तो यहाँ पर मैंने अभी तक दो चम्मच इसमें ऐड किया है विनेगर का वाटर और ये अभी फटा नहीं है। कम से कम छः से आठ चम्मच जब जाता है तब वो दूध दूध से पानी बिल्कुल अलग हो पाता है। तो यहाँ पर धीरे धीरे आप देख सकते हैं हल्के हल्के से दाने दिखने लगे होंगे। सो इसी प्रोसेस को रिपीट करते रहेंगे और इन केस आपका अगर छः चम्मच या आठ चम्मच में नहीं फटता है दूध तो फिर आप दो चम्मच और भी रेडी कर सकते हैं, इसमें डाल सकते हैं। और अगर आपके पास विनेगर नहीं है तो फिर आप लेमन जूस भी ले सकते हैं। लेमन जूस में भी आपको उसी तरीके से पानी मिला के लेना है, ऐसे नहीं डालना है, नहीं तो आपका जो छेना है वो बहुत हार्ड बनेगा। आप देख सकते हैं हमारा जो छेना है, यहाँ पर मैंने वीडियो कट नहीं करी है क्योंकि आपको परफेक्ट दिखाना है कि छेना परफेक्ट कैसे बनकर निकलता है। तो यहाँ पर आप देखिए पानी और जो छेने के दाने हैं वो बिल्कुल अलग हो चुके हैं, सेपरेट हो गए हैं और एकदम मलाई जैसा, जैसे मिल्क पर आता है ना, एकदम मलाई जैसा हमारा जो छेना है वो यहाँ पर बन गया है। इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं कि हमको किस तरीके का छेना यहाँ पर लगने वाला है अच्छा छेने का mithai बनाने के लिए।
साथ ही में इसे अब छान लेते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है एक मसलिन क्लॉथ और उसमें मैंने ये सारा छेना यहाँ पर डाल दिया है और इसे एक पोटली जैसा बना लेंगे। छेने को फाड़ने के बाद में ये एक स्टेप ज़रूर याद रखें, क्योंकि हमने इसे यहाँ पर विनेगर या लेमन से फाड़ कर तैयार किया है, तो इसे धोना ज़रूरी है जिससे इसकी जितनी खटास है वो इसमें से रिमूव हो जाए। और एक बार दोबारा से इसका सारा एक्सेस वाटर निकाल देंगे और इसे अच्छी तरीके से स्क्वीज़ कर लेंगे।
तो छेने को हमने यहाँ पर अच्छे से निचोड़ लिया था और इसे 10 मिनट के लिए लगभग रख दिया था, जिससे इसका जो एक्स्ट्रा वाटर है वो सारा क्लॉथ के अंदर एब्जॉर्ब हो जाए। सो फ्रेंड्स, चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ, जिसके लिए हमने यहाँ पर छेने को अच्छे से निकाल लिया है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा छेना बनकर तैयार हुआ है। 10 मिनट रेस्ट करने के बाद में एक्स्ट्रा मॉइस्चर जो था वो सब रिलीज़ हो जाता है, जिसकी वजह से छेना ड्राई हो जाता है। तो छेने में थोड़ा मॉइस्चर होना ज़रूरी है और चिकना होना ज़रूरी है। तो यहाँ पर छेने को हमें ये जो हमारी पाम होती है, पाम से अच्छे से इसे रब करना है। ये प्रोसेस को कम से कम 10 से 12 मिनट देना ज़रूरी है, तब जाकर आपका जो छेना है वो एकदम चिकना और बेस्ट छेना बनकर निकलेगा। जैसा कि आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारा जो छेना पहले मैंने लिया था, यानी जो बिल्कुल फ्रेश छेना बना के लिया था, उसमें और इसमें क्या डिफरेंस है। ये मसलने के बाद में बिल्कुल एकदम जिस तरीके से एक आटे का डो तैयार करते हैं ना, वैसा यहाँ पर बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है और काफ़ी चिकना है। बस इन्हीं छोटी-छोटी बातों का छेना बनाने के टाइम पर ध्यान रखेंगे तो बिल्कुल परफेक्ट छेना बिल्कुल हलवाई स्टाइल में आपके घर पर भी बनकर तैयार हो जाएगा। अब यहाँ पर मैंने इसे 4 पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है और एक एक पार्ट करके मैं इसे शेप दे दूँगी। तो यहाँ पर मैं शेप देने वाली हूँ छेना रोल का, छेना sandwich का और chum chum का। तो ये देखिए यहाँ पर एक छेना और कितने सारे वैरायटी हमारे यहाँ पर Bengali mithai के रेडी हो जाएंगे। इसी तरीके से और भी वैरायटियाँ बनती हैं।
छेने को अलग-अलग तरीके से यहाँ पर मैंने सिलेंडर शेप में जो रोल बना लिया है और सर्कल शेप में बना लिया है और इस तरीके से sandwich छेने के लिए भी हम स्क्वायर में और रेक्टेंगल में रोल के लिए बना लेंगे। अलग-अलग तरीके से डिज़ाइन कर सकते हैं। आप जिस शेप में छेने को बॉईल करेंगे उसी शेप में वो रेडी हो जाएगा।
सो फ्रेंड, छेने को कवर करके यहाँ पर साइड में रखते हैं और चलते हैं इसकी जो सिरप होती है जिसमें इसे बॉईल करना है वो बना लेते हैं। तो इसका जो सिरप है वो बहुत लाइट बनता है, जिसके लिए यहाँ पर आधा किलो चीनी मैंने ली हुई है और 1 लीटर से 1.5 लीटर लगभग पानी लिया है। चीनी को अच्छे से घुलने तक का इसे ना एक तार दो तार की चाशनी यहाँ पर नहीं बनानी होती है। तो इसे जो है चीनी को अच्छे से घुल जाने देंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर घुल गई है। और उसके बाद मैंने आधे चम्मच मैदे में कम से कम 6 चम्मच पानी डालकर एक घोल तैयार किया था, जो मैंने अभी इसमें डाला।
जिसकी वजह से इसके ऊपर जो आप ये झाग देख रहे हैं ना, ये झाग छेने के ऊपर आना बहुत ज़रूरी है, जिससे ये ऊपर से कवर होता है और उसके बाद वो छेना अंदर से पकता है। बेसिकली इस झाग को लाने के लिए हलवाई लोग जो है रीठे का इस्तेमाल करते हैं। तो आप रीठे को आ, कम एक कम से कम एक से दो रीठा आप भिगो दीजिए और उसका जो पानी है आप उसको डाल सकते हैं। ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि रीठे का पानी डालने से ज़्यादा कड़वा हो जाता है। और हलवाई लोगों को क्या है, उन लोगों को प्रैक्टिस होती है, उन्हें पता होता है कि इसमें कितना डालना है हमें। इसी के साथ मैंने यहाँ पर सारे छेना जो हमारे छेने के पीस थे वो सारे हमने यहाँ पर चाशनी में डाल दिए हैं। आप देख रहे हैं इसके ऊपर कितना अच्छा झाग आ रहा है, तो इसी झाग की वजह से हमारा ये जो छेना है वो पक के तैयार हो जाएगा। पाँच मिनट तक छेने को यूँ ही बॉयल करना है और उसके बाद इसे लिड लगाकर कम से कम दस से पंद्रह मिनट के लिए पका लेंगे। छेने को पकने के टाइम पे बीच बीच में थोड़ा थोड़ा गर्म पानी इसमें ऐड करते रहेंगे इसके टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए। आप लिड के अंदर देख सकते हैं कि कितना अच्छा तरीके से झाग आ रहा है। ये झाग आना छेने के ऊपर ज़रूरी है। पंद्रह मिनट हो चुके हैं और मैंने यहाँ पर गैस की फ्लेम ऑफ कर दी है और एक एक छेने को निकाल के हम यहाँ पर इसे ठंडी चाशनी में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसे अच्छे से ठंडा हो जाने देंगे। एक तरफ हमारा ये छेना ठंडा हो चुका है, इसे साइड में रखते हैं और चलते हैं। इसकी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोसेस है। तो यहाँ पर मैंने लिया है टू फिफ्टी एम एल मिल्क, जिसमें मैंने ऐड किया है आ, कम से कम पच्चीस से तीस ग्राम शुगर और इसे अच्छी तरीके से बॉईल कर लेंगे। याद रखें बॉईल करना है क्योंकि हमें अपना सारा छेना इसमें डिप करना है और सारे छेने को इसी तरीके से डुबोकर कम से कम पाँच से छः घंटे के लिए छोड़ देंगे। आप पीसेस को कट करके अगर रखते हैं तो बहुत ही अच्छा है, ताकि आपको बाद में कट नहीं करना पड़ेगा। जैसे कि मैंने यहाँ पर इस तरीके से सारे छेने के पीस को कट कर लिया है, सिर्फ रोल को छोड़कर। अब ये कम से कम पाँच से छः घंटे के लिए हम यूँ ही छोड़ देंगे। सो फ्रेंड्स, लगभग पाँच घंटे हो चुके हैं और आप देख सकते हैं यहाँ पर जो छेना है अच्छे से दूध को एब्जॉर्ब कर लिया है और बिल्कुल वाइट हो चुका है। तो यहाँ पर इस तरीके से इसे असेंबल करना है, बट थोड़ा सा शेप इसका सही करते हुए इसे थोड़ा सा कट कर लेंगे और उसके बाद हम इसे यहाँ पर शेप करेंगे। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पर छेने में कितनी अच्छी जाली आई है, बिल्कुल परफेक्ट छेना बनकर रेडी हुआ है। तो चलिए फ्रेंड, अभी मलाई रोल के लिए हम यहाँ पर रबड़ी बनाकर तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए हमने यहाँ पर दूध लिया है। दूध को गर्म करने के टाइम पे यहाँ पर मैंने लिया है हाफ कप मिल्क पाउडर, उसे भी डाल देंगे और अच्छी तरीके से घुल जाने देंगे। साथ ही में कुछ केसर स्टैंड डाल देंगे, इससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर इसमें आ जाएगा और हमारा जो है केसरी रोल तैयार हो जाएगा।
रबड़ी को सेमी थिक फॉर्म में रेडी करेंगे, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। सो रबड़ी को इस तरीके से छेने रोल के ऊपर डाल लेंगे और इसी तरीके से हमने अपना यहाँ पर जो क्रीम रेडी किया है, मावे में थोड़ा सा इसी रबड़ी को ऐड करके मैश कर लिया था और इसकी फिलिंग कर दी है और कुछ केसर पिस्ता और रोज़ पेटल से इसे गार्निश कर दिया है। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आई है ना तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए और हाँ, चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आने वाली नई रेसिपीज़ आप तक पहुँच सके। कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। इसी के साथ मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye bye.